Hello everyone, welcome to Job Sathi. आज इस वीडियो में हम बात करेंगे LIC job vacancies के बारे में। मतलब कौन कौन सी जॉब्स अवेलेबल होती है, सैलरी कितनी होती है, एकेडमिक क्वालिफिकेशन क्या होना ज़रूरी है, एज लिमिट क्या होना ज़रूरी है, इस बारे में आवश्यक जानकारी लेने वाले हैं। तो अगर आप चैनल पर नए हैं और चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए। सबसे पहले हम बात करेंगे जीवन बीमा निगम LIC recruitment 2021। तो हम बात करेंगे सहायक पोस्ट के लिए। एकेडमिक क्वालिफिकेशन मान्यता प्राप्त बोर्ड से आपको टेंथ पास होना अनिवार्य है। अब हम बात करेंगे एज लिमिट के बारे में। कैंडिडेट की जो एज है वो मिनिमम एज 18 होना जरूरी है और मैक्सिमम 45, मतलब अप्लाई करते वक्त कैंडिडेट की एज 45 से कम होना जरूरी है। जो कैटेगरीज है S C, N T, S T और ओ बी सी, उस कैटेगरीज के लिए कुछ प्रकार की छूट दी गई है। तो दसवीं के बाद अगर आप LIC में आना चाहते हो, LIC ज्वाइन करना चाहते हो, जॉब प्राप्त करना चाहते हो, तो आप ये इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। और सैलरी भी काफ़ी बढ़िया मिलती है, थर्टी थाउजेंड पर मंथ तक की सैलरी आपको मिल सकती है। ऑनलाइन भी आप अप्लाई कर सकते हैं। अप्लाई करने के लिए कोई एप्लीकेशन फीस नहीं है। इस जॉब में पर्सनल इंटरव्यू में प्रदर्शन के अनुसार कैंडिडेट का सिलेक्शन हो सकता है। ये सब इंफॉर्मेशन थी सहायक पोस्ट के लिए। अब हम बात करेंगे LIC असिस्टेंट पोस्ट के बारे में। अगर आपको LIC में असिस्टेंट बनना है तो आपको किसी भी मान्यता प्राप्त बोर्ड से ग्रेजुएट होना ज़रूरी है। एज लिमिट जो है, मतलब कैंडिडेट की जो एज है वो अप्लाई करते वक्त 45 से कम होना ज़रूरी है। Salary thirty five thousand per month salary आपको इस पोस्ट के लिए मिल सकती है। इस जॉब में रिटन टेस्ट और पर्सनल इंटरव्यू में प्रदर्शन के अनुसार कैंडिडेट का सिलेक्शन हो सकता है। ऑनलाइन भी आप अप्लाई कर सकते हैं। अप्लाई करने के लिए ओपन और ओबीसी कैटेगरी के लिए एप्लीकेशन फीस है हंड्रेड रुपीज़ और S C, N T, S T category के लिए कोई एप्लीकेशन फीस नहीं है। अब हम बात करेंगे LIC की पोस्ट पर अप्लाई करने के लिए जो आपको एग्जाम्स देनी होती है, तो वो एग्जाम किस प्रकार की होती है। तो सबसे पहले प्रीलियम एग्जाम होती है, फाइनल एग्जाम होती है और फिर पर्सनल इंटरव्यू होता है। तो प्रीलियम एग्जाम में जो पेपर आता है, कुल मिला के हंड्रेड मार्क्स का पेपर होगा, वस्तुनिष्ठ प्रश्न आएंगे, ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस होंगे। एक घंटे का अवधि आपको दिया जाएगा। इसमें निगेटिव मार्किंग होता है, गलत उत्तर देने के लिए one by three marks cut हो सकते हैं, तो आपको सावधानी पूर्वक पेपर आपको लिखना है। तो अब हम बात करेंगे किन किन सब्जेक्ट की आपको पढ़ाई करनी है। तो सबसे पहले मैथमेटिक्स है, इंग्लिश है, जनरल इंग्लिश है और रीजनिंग एबिलिटी है। तो इन सब्जेक्ट की आपको पढ़ाई करनी होगी प्रीलियम एग्जाम के लिए। अगर आप प्रीलियम में पास हो जाते हैं तो आप फाइनल्स के लिए सिलेक्ट हो सकते हैं, मतलब फाइनल एग्जाम में आप अप्लाई कर सकते हैं। तो उसके लिए जो पेपर है वो है 200 मार्क्स का पेपर हो, होगा।
तीन घंटे का टाइम आपको दिया जाएगा। उसमें सब्जेक्ट आएंगे general financial ability, general English, general awareness, quantitative capacity और मैथमेटिक्स। तो ये जो सब्जेक्ट है, इन सब्जेक्ट की आपको पढ़ाई करनी है, आपको अध्ययन करना है। इनसे रिलेटेड जो भी बुक्स है आपको मार्केट में मिल जाएगी, वहाँ पे भी मतलब सेल्फ स्टडी भी कर सकते हो। अगर आप सेल्फ स्टडी नहीं कर सकते तो कोचिंग सेंटर में जाकर भी आप अध्ययन कर सकते हैं। तो ये बुक्स खरीद के आप खुद भी पढ़ाई कर सकते हैं। तो जैसे ही मैंने कहा है कि थर्टी थाउजेंड तक की सैलरी आपको मिल सकती है, तो साथ ही साथ आपको इस सैलरी के साथ ही जो हाउस रेंट अलाउंस है वो भी मिलेगा, डीएनएस अलाउंस मिलेगा, ट्रैफिक अलाउंस मिलेगा, बहुत सारी सुविधाएं आपको मिल सकती है और दोपहर का जो भोजन है वो भी आपको फ्री में मिल सकता है। तो बहुत सारी सुविधाएं भी है, बहुत ही शानदार करियर प्रदान करती है LIC, तो आप अप्लाई कर सकते हैं। अगर आप टेंथ के बाद भी सोच रहे हो तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं। ट्वेल्थ के बाद अगर आप आगे की किसी कारण आप आगे की पढ़ाई नहीं भी कर सकते और आप सोच रहे हैं कि LIC में जॉब पाना है तो भी आपको जॉब मिल सकती है। बस आपको ये जो कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स होती है, प्रीलिम्स होती है, फाइनल एग्जाम्स होती है, तो उसकी पढ़ाई आपको अच्छे से करनी होगी। अब हम डिटेल में बात करेंगे कि आ, किस आ, किन विषयों की आपको पढ़ाई करनी है। जैसे ही मैंने कहा कि रीजनिंग का पेपर होगा तो रीजनिंग में आपको कोडिंग, डिकोडिंग, बैठने की क्षमता, इस प्रकार के क्वेश्चंस आपको पूछे जा सकते हैं, तो उसका अध्ययन आपको अच्छे से करना होगा। उसके बाद मैथमेटिक्स में आपको लाभ और हानि, समय, डायरेक्शन, इस प्रकार के क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं। अब हम बात करेंगे इंग्लिश सब्जेक्ट के बारे में। तो इंग्लिश में आपको सेंटेंस फॉर्मेशन, ग्रामर, पर्यायवाची मतलब synonyms, antonyms, similar words, meanings, तो इस प्रकार के क्वेश्चंस आपको इंग्लिश लैंग्वेज में पूछे जा सकते हैं। अब हम बात करेंगे कि अगर आप सहायक पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हो तो किस प्रकार के क्वेश्चंस आपको पूछे जा सकते हैं। अगर आप सहायक पोस्ट के लिए अप्लाई कर, कर रहे हो तो आपके मन में बहुत सारे क्वेश्चंस आते होंगे, तो वो किस प्रकार के क्वेश्चंस आपको आ सकते हैं उसके बारे में हम बात करेंगे। तो जैसे सबसे पहले अगर आप ऑनलाइन फॉर्म भर रहे हो तो आपके मन में ये आएगा कि ये ऑनलाइन जो फॉर्म है वो आपको डाउनलोड करने की आवश्यकता है या नहीं। जी हाँ, आपको ये जो ऑनलाइन फॉर्म है वो डाउनलोड करना है, क्योंकि उसके ऊपर जो इंफॉर्मेशन दी होती है तो वो आपके पास रहेगी, तो उसके लिए आपको ये ऑनलाइन फॉर्म जो है वो डाउनलोड करना आवश्यक होता है। आपके मन में ये भी आएगा कि आपको सहायक पोस्ट के लिए अप्लाई करना है तो ये जो ऑनलाइन फॉर्म है वो कहाँ भरना है, तो ये ऑफिशियल वेबसाइट होती है LIC की, वहाँ पर जाके आप भर सकते हो। अगर आप घर पे भी नहीं भर सकते तो बाहर जो कैफ़ेज़ होते हैं वहाँ पर जाके आप ऑनलाइन फॉर्म भर सकते हो। अगर आपकी हॉल टिकट पर फ़ोटो नहीं है तो ये ठीक है क्या? नहीं, हॉल टिकट पर फ़ोटो होना, आपकी तस्वीर होना ज़रूरी है। अगर ये नहीं है तो जो जीवन बीमा निगम के जो अधिकारी होते हैं उनसे आपको संपर्क करना होगा। अब हम बात करेंगे एसोसिएट पोस्ट के बारे में। किसी भी मान्यता प्राप्त बोर्ड से आपको ग्रेजुएट होना ज़रूरी है, साथ ही साथ सिक्सटी परसेंट मार्क्स आपको ग्रेजुएशन में मिलना भी ज़रूरी है।
तो ही आप एसोसिएट पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। एज लिमिट, कैंडिडेट की जो एज है वो 45 से कम होना ज़रूरी है। इस जॉब में पहले प्रीलियम होगी, फाइनल एग्जाम होगी और उसके बाद पर्सनल इंटरव्यू के अनुसार कैंडिडेट का सिलेक्शन किया जाएगा। Salary 40,000 टू 50,000। ऑनलाइन भी आप अप्लाई कर सकते हैं। अप्लाई करने के लिए ओपन और ओबीसी कैटेगरी के लिए एप्लीकेशन फीस है सिक्स हंड्रेड रुपीज़ और S C N T S T category के लिए कोई एप्लीकेशन फीस नहीं है। अब हम बात करेंगे सहायक प्रबंधक पोस्ट के बारे में। Academic qualification required for the post, किसी भी मान्यता प्राप्त बोर्ड से आपको ग्रेजुएट होना जरूरी है, साथ ही साथ 65% मार्क्स मिलना भी जरूरी है। एज लिमिट, कैंडिडेट की जो एज है वो कम से कम 45 होना जरूरी है। Salary 40,000 टू 50,000 तक सैलरी आपको मिल सकती है। इस जॉब में रिटन टेस्ट, दो रिटन टेस्ट होगी, प्रीलियम होगी, फाइनल एग्जाम होगी और उसके बाद पर्सनल इंटरव्यू के अनुसार कैंडिडेट का सिलेक्शन किया जाएगा। ऑनलाइन भी आप अप्लाई कर सकते हैं। अप्लाई करने के लिए ओपन और ओबीसी कैटेगरी के लिए एप्लीकेशन फीस है फाइव हंड्रेड रुपीज़ और S C N T S T category के लिए एप्लीकेशन फीस है टू फिफ्टी रुपीज़। अलग अलग स्टेट में अलग अलग पोस्ट अवेलेबल होती है, बहुत सारी पोस्ट अवेलेबल होती है। अब हम बात करेंगे कि कौन सी स्टेट में कितनी पोस्ट अवेलेबल होती है। सबसे पहले हम बात करेंगे महाराष्ट्र के बारे में, तो 18,000 LIC पोस्ट अवेलेबल होती है। आंध्र प्रदेश की बात करें तो 15,000 वैकेंसीज होती है। आसाम में 13,000, बिहार में 15,000, अ, उसके बाद यूपी में 24,000। तो बहुत सारी पोस्ट निकलती रहती है LIC के लिए, तो आप अप्लाई कर सकते हैं। सहायक के लिए कर सकते हैं, असिस्टेंट के लिए कर सकते हैं। अगर आप ग्रेजुएट हो तो असिस्टेंट पोस्ट के लिए भी अप्लाई कर सकते हैं। तो गाइज, इस वीडियो में हमने LIC job vacancies के बारे में आवश्यक जानकारी ली है। अगर आप कोई और इन्फॉर्मेशन चाहते हैं तो आप हमें कमेंट करके पूछ सकते हैं। बहुत सारे job related, career related videos मेरे इस चैनल पे आपको मिल जाएंगे, आप चेक कर सकते हैं। आई होप हमारी जो कोशिश है आपको अवेयर करने की वो पूरी हुई होगी। Thank you so much and take care.